आज के वीडियो में हम बात करेंगे एक्सिस बैंक के Q3 के रिज़ल्ट के बारे में। एक्सिस बैंक के Q3 के रिज़ल्ट आ गए हैं, देखते हैं कैसे रिज़ल्ट पेश किए हैं, कोई डिविडेंड विविडेंड कुछ दिया है कि नहीं दिया है। यूजुअली अब तो दे ही नहीं रही है कोई भी बैंक। ये रहे एक्सिस बैंक के रिज़ल्ट और जो भी रिज़ल्ट है वो सब इन लैक्स आपको देखने को मिल रहा है। बाय चांस मैं इन करोड़ या कुछ और फिगर बोल दूँ तो उसे इग्नोर करके ये याद रखना, जो भी फिगर्स में हम बात करेंगे वो बात करेंगे इन लैक्स की। जो भी चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं प्लीज़ चैनल को आए हो तो सब्सक्राइब कर लो, नहीं किया है तो, और वीडियो को लाइक कर दो अगर नहीं किया है तो। और बात कर लेते हैं टोटल इनकम की, बैंक की कितनी इनकम हुई है। काफ़ी तरीके होते हैं बैंक की इनकम के लिए। इंटरेस्ट अर्नड सबसे मेन तरीका होता है, discounts on bill, income on investment, interest on balance with RBI, other income, और फिर आता है टोटल इनकम इन सबका मेल। वो चेक करें, टोटल इनकम की बात करें 19,274.39 लाख इन रुपीस क्या आपको टोटल इनकम होती हुई देखने को मिली है। ये मत समझ रहे नाइनटीन लाख की इनकम हुई है, लाख इन करोड़ हो जाएंगे आपके फिर आगे जाके। तो उन्नीस लाख उन्नीस हज़ार लाख करोड़ की इनकम हुई है, तो उसके आगे आपको ज़ीरोज़ लगाने पड़ेंगे। लास्ट क्वार्टर की बात करें, लास्ट सितंबर क्वार्टर की 19,870, लास्ट ईयर की बात करें 19,494। ईयर ऑन ईयर हल्का सा डिप आया है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी अच्छा खासा आपको डिप आता हुआ देखने को मिला है। एक्सपेंस की बात कर लेते हैं, टोटल एक्सपेंस कितना हुआ है बैंक का। टोटल एक्सपेंस की बात करें एक्सक्लूडिंग प्रोविजन, अभी तक प्रोविजनिंग बैंक ने इनकर नहीं की है। करंट अगर बात करें दिसंबर क्वार्टर की तो thirteen one seventy eight eighty eight point eighty eight का बैंक को एक्सपेंस हुआ है, लैक्स इन करोड़ की बात हो रही है। Last quarter twelve thousand nine seventy two point four six है, ये comma four six I don't know, I guess ये कॉमा है, हम इसको कॉमा मान के चलेंगे, फिर इसको हम कॉमा ही कंसिडर करेंगे क्योंकि कॉमा दो डिजिट के बाद होता नहीं है, पॉइंट मान लेते हैं। ओके, नेक्स्ट अगर बात करें तो उसके बाद है thirteen thousand seven fifty two point one eight हम फिगर मान के चल रहे हैं कि उतने का बैंक को लास्ट ईयर एक्सपेंस हुआ था। ईयर ऑन ईयर बात करें एक्सपेंस गिरा है, quarter on quarter expense rise हुआ है। टोटल प्रोविजन मेन मद्देनजर रखते हैं कि वो कितना बैंक को प्रॉफिटेबिलिटी मिलेगी भी कि नहीं मिलेगी। प्रोविजन की बात करें, provision and contingency other than tax की अगर हम बात करते हैं, करंट क्वार्टर बैंक ने प्रोविजन किया है four thousand six hundred and four point two eight lakhs in crore का।
लास्ट क्वार्टर 4580 लाख और लास्ट ईयर 3470 लाख का बैंक ने प्रोविज़न किया था। प्रोविज़न की अगर हम बात करें ईयर ऑन ईयर बढ़ा है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी आपको प्रोविज़न बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। टोटल प्रॉफिट की बात कर लेते हैं कि total net profit for the period कितना आपको होता हुआ देखने को मिल रहा है। उससे पिक्चर क्लियर हो जाएगी कि कितना आपको नेट प्रॉफिट होता हुआ देखने को मिल रहा है। Net profit for the period की अगर हम बात करें, इस क्वार्टर वन, इस क्वार्टर आपको one lakh sixteen, one thousand one hundred and sixteen हम मान के चल रहे हैं। Last quarter one thousand one, six hundred and eighty two और last year one thousand seven fifty four. Year on year भी ड्रॉप है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी प्रॉफिट में ड्रॉप आता हुआ देखने को मिल रहा है। इसका मतलब रिजल्ट अच्छा नहीं आया है। ओब्वियसली बात है, प्रोविजन भी बैंक की बड़ी है। टोटल अगर हम पहले ईपीएस की बात कर लेते हैं तो ईपीएस आपको क्लियर पिक्चर इजीली समझ में आ जाएगा। Currently earning per share Axis bank के लिए यानी पर शेयर बैंक अर्न कर रही है 3.65, लास्ट क्वार्टर था 5.70 और लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में था 6.23। ईयर ऑन ईयर हाफ हो गया है ऑलमोस्ट, हम, हम कह सकते हैं इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज नहीं, मैं एक रफ फिगर मान रहा हूँ, हाफ हो गया है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी अच्छा खासा बैंक के लिए गिरता हुआ मौका लेके आया है। एनपीए की बात कर लेते हैं। ये एनपीए वो है जो सुप्रीम कोर्ट ने अभी तक कहा नहीं है कि हमारे जो मॉरिटोरियम वाले भाई बंधु थे जिन्होंने मॉरिटोरियम लिया था और जिन्होंने नहीं चुकाया है, क्या उनके भी अकाउंट को एनपीए कर दिया जाएगा? तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा नहीं, जब तक हम कुछ इसके ऊपर ऑर्डर पास नहीं करते, जब तक आप कुछ ना कीजिए, तो ये उनको एनपीए नहीं कंसिडर करते हुए कि अगर हम बात करें ग्रॉस एनपीए ईयरली 5 पॉइंट से लेके अभी 3.44 आ गया है, क्वार्टरली 4.18 था। नेट एनपीए की बात करें इस क्वार्टर 7.4 है, लास्ट क्वार्टर 9.8 था और लास्ट ईयर 2.09 था। ये तब की बात हो रही है जब हम वो मॉरिटोरियम वाला लोन बुक को अकाउंट में नहीं ले रहे हैं। क्या बंधन बैंक की तरह एक्सिस बैंक ने भी बताया है कि जो मॉरिटोरियम वाले पैसे हैं अगर उसको हम अकाउंट में लेना शुरू कर देंगे तो एनपीए कितना हो जाएगा? नहीं, उन्होंने कहा है कि यस, उन्होंने बताया। तो नीचे वाला पैराग्राफ पे आपको ध्यान देना है। However, if the bank has classified such borrowers account as NPA after 31st August 2020, the bank gross NPA ratio and net NPA ratio would have been 4.55 and 1.99. Last year से भी ज़्यादा। लास्ट ईयर बैंक का एनपीए कितना था? लास्ट ईयर बैंक का एनपीए था 4.5, अब की बार 4.18, मतलब क्वार्टरली तो ज़्यादा ही हो गया ना एनपीए। लास्ट क्वार्टर बैंक का 4.18 था, अब की बार तो वो बढ़ जाएगा। और जो नेट एनपीए है वो 1 पॉइंट समथिंग था, तो मतलब ईयरली तो चलो ठीक है अभी भी कम है, लेकिन क्वार्टरली तो एनपीए बढ़ रहा है ना। तो ये बैंक के एसेट्स के ऊपर स्ट्रेस लाने की कोशिश हुई जा रही है, की जा रही है, मतलब की जा रही है, तो बैंक को अपने आप से क्यों करेगी? ठीक है, वो मॉरिटोरियम वाले अगर कल को सुप्रीम कोर्ट कह देती है कि नहीं उन्हें आप एज एनपीए डिक्लेयर करोगे तो बैंक के लिए काफ़ी आगे जाके मेहनत बढ़ने वाली है। तो ये थे एक्सिस बैंक के रिजल्ट। शेयर एनालिसिस कर लेते हैं, एक्सिस बैंक का शेयर प्राइस के एनालिसिस कर लेते हैं। शेयर प्राइस में आपको ज़्यादा कुछ उछाल चढ़ाव देखने को नहीं मिलेगा। आज ओवरऑल बैंक ही गिरा था, आज ओवरऑल मार्केट ही गिरा था, तो आपको सभी जगह आपको आज डाउनफॉल देखने को था। तो एक्सिस बैंक का share I guess top losers की कैटेगरी में था आज निफ्टी के अंदर, करेक्ट नहीं होगा तो पता नहीं। 3.77 परसेंटेज आज अहेड ऑफ रिजल्ट गिरा है, मतलब रिजल्ट डिस्काउंट किए गए हैं, discount in sense negative discount किए गए हैं। 5.49 गिरा है फाइव डेज़ में, और वन मंथ की अगर हम बात करें तो वन मंथ में एक्चुअली में ग्रोथ आई है 2.5 परसेंट। यानी नेट नेट कहो तो बैंक ने ऑलरेडी, शेयर प्राइस ने ऑलरेडी कुछ हद तक डिस्काउंट कर लिया है। काफ़ी सारे बैंक के नेगेटिव रिजल्ट आने के बाद एक्सिस बैंक के जो रिजल्ट आज आने वाले थे तो मार्केट ने ऑलरेडी इसको डिस्काउंट कर दिया। इसका बेनिफिट क्या होता है, देखिए मार्केट अगर रिजल्ट आने के पहले अगर बाय करता है उसका बेनिफिट ये होता है कि मतलब रिजल्ट आते ही नेक्स्ट आपको जैसे भी आज सपोज रिजल्ट आया, अच्छा रिजल्ट आया और आज अच्छी बाइंग हुई है, तो कल आपको हो सकता है कि हल्की सी बाइंग होती हुई देखने को मिले या नेगेटिव आपको प्राइस जाता हुआ देखने को मिले, प्रॉफिट बुकिंग आती हुई देखने को मिले। ये गलत होता है जब अगर रिजल्ट अच्छे उम्मीद किए जाते हैं तो आपको बैंक के जो भी कंपनी है उसके रिजल्ट आने के पहले आपको परचेस करना पड़ता है। क्यों? क्योंकि मार्केट ऑलरेडी चीज़ों को पहले ही डिस्काउंट कर लेता है। अगर आपको लग रहा है, आपको रिसर्च करना है, आपको एनालिसिस करना है, आप नहीं रुक सकते कि जब तक कंपनी रिजल्ट देगी जब तक हम वेट करेंगे फिर बाय करेंगे। अगर आप तब तक वेट करोगे आपका मौका चला जाएगा। जिन्हें पता था कि बैंक के रिजल्ट ऑलमोस्ट दो तीन बैंक के रिजल्ट आ गए हैं, ख़राब ही आए हैं, एक्सिस बैंक के भी चांसेस ज़्यादा है ख़राब आने के, तो उन्होंने ऑलरेडी डिस्काउंट कर दिया। देखिए फोर परसेंट एक दिन में एक्सिस बैंक का निफ्टी का शेयर गिरना कोई बहुत छोटी बात नहीं होती। फोर परसेंट एक दिन में गिर गया। अब कल क्या हो सकता है, मार्केट का मूड ऑलरेडी नेगेटिव है, थोड़ा बहुत और प्रॉफिट बुकिंग आपको आता हुआ देखने को मिलेगा, या तो फिर हो सकता है कि थोड़ा बहुत आपको बाइंग भी होता हुआ देखने को मिल जाए। फिफ्टी फिफ्टी चांस है, लेकिन रिजल्ट मार्केट ऑलमोस्ट एट्टी टाइम्स पहले ही डिस्काउंट कर लेता है। तो I guess fifty percent तो रिजल्ट डिस्काउंट हो गया है, फिफ्टी परसेंट कल और हो सकता है शायद अपवर्ड हो जावे या डाउनवर्ड हो जावे, वो मार्केट के ऊपर है। लॉन्ग टर्म की हम बात करते हैं तो लॉन्ग टर्म की मैं बात करूँ, ये शेयर का मेरा टारगेट एट हंड्रेड रुपीज़ का है। जो चैनल पे पहले स्टार्टिंग से जुड़े हैं उन्हें पता है हमारा इनिशियली टारगेट एट हंड्रेड रुपीज़ का है और हमने बाइंग की थी फोर हंड्रेड के लेवल पे हमने इस शेयर को बाइंग की थी। एट हंड्रेड का हमारा टारगेट है। इनिशियली हम हमारा जो ईयर था तीन साल वेट करना था, एक साल बीत गया है, दो साल और बचा है। टू इयर्स में एट हंड्रेड का टारगेट है हमारा। Short term, immediate short term की बात करूँ तो इमीडिएट शॉर्ट टर्म में आप अगर एग्जिट लेना चाहो तो सिक्स फिफ्टी के आसपास अगर ये शेयर प्राइस आता है तो आप एग्जिट एग्जिट ले सकते हैं। एज अ डिस्क्लेमर, मेरे पास ये शेयर मेरे पोर्टफोलियो में डीमैट में as of date of recording नहीं है। शायद मेरे जो म्यूचुअल फंड्स बाय किए हैं उनके थ्रू अगर परचेस हुआ होगा ये शेयर तो उसका मुझे आइडिया नहीं है, उनके थ्रू शायद मेरा इसमें होल्डिंग हो सकता है।
मेरा पर्सनली डायरेक्ट शेयर्स होल्डिंग मेरे पास मेरे डीमैट में एज ऑन रिकॉर्डिंग डेट तो नहीं है। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए। मिलेंगे इसी तरीके से इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।